तो विवासवन चटर्जी जो है ये 2013 के अंदर AIR 1 लेके आए। इनकी अगर एक्सपीरियंस की बात करूं तो इन्होंने अमेजन के अंदर जॉब किया। अमेजन के बाद अभी रिसेंटली अगर मैं बात करता हूं तो फेसबुक के अंदर ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है दोस्तों, और ये यूके शिफ्ट हो चुके हैं, ये यूके के अंदर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, क्योंकि AIR rank 1 आई। सर वो लोग कर क्या रहे हैं, कौन सी कंपनी में जॉब करते हैं, कितनी सैलरी है, क्या लाइफस्टाइल रही, उन्होंने एमटेक किया कि नहीं किया, कि और कौन से कॉलेज से थे, बीटेक कहां से किया, राइट। ये सारा जो क्वेश्चन आपके दिमाग में रहता है उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आज आपको मिलने वाला है। हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो यार एक क्वेश्चन आप लोगों के हमेशा दिमाग में रहा होगा कि सर हम gate की प्रिपरेशन तो कर रहे हैं, पर ये तो बता दीजिए जो gate जो पहले जो टॉपर थे, चाहे मैं 24 की बात करूं या 23 की बात करूं, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, राइट, 14 के अंदर, 13 के अंदर, 12 के अंदर, 11 जो 2011 के अंदर जिनकी AR rank 1 आई, सर वो लोग कर क्या रहे हैं, कौन सी कंपनी में जॉब करते हैं, कितनी सैलरी है, क्या लाइफस्टाइल रही, उन्होंने एमटेक किया कि नहीं किया, कि और कौन से कॉलेज से थे, बीटेक कहां से किया, राइट। ये सारा जो क्वेश्चन आपके दिमाग में रहता है उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आज आपको मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, मैं जो आज की पूरी डिस्कशन करूंगा 2013 से लेकर 2024 के जो स्टूडेंट थे, जो सीएस ब्रांच के अंदर जो AIR 1 लेके आए gate के अंदर, उनकी क्या लाइफस्टाइल रही है, उन्होंने क्या क्या एक्सपीरियंस गेन किया है, कहां पर है आज की डेट में, ये सारा डिस्कशन इस सेशन के अंदर करने वाले हैं दोस्तों। 2024 की अगर बात करता हूं, पीयूष कुमार बहुत सारे अभी रिसेंटली AIR 1 लेके आए जो ISC से एमटेक कर रहे हैं। 2023 में जयदीप सुधाकर जो मोरे जो कि महाराष्ट्र के थे और AIR 1 लेके आए हैं, अभी ये भी ISC के अंदर सेकेंड ईयर के अंदर अभी प्लेसमेंट ड्राइव के अंदर होने वाला होगा। अभिनव गर्ग 2022 के अंदर, 2021 की बात करता हूं जयदीप पवार, 2020 की बात करता हूं हितेश पोपली, 2019 प्रणव शर्मा, 2018 नमिता कालरा, 2017 दविल पटेल, और 2017 ही नहीं हम 15, 14, 13, 12 इनकी भी डिस्कशन करेंगे ताकि एक सॉलिड एक कंक्लूजन बना सके कि ये एक्चुअली में कर क्या रहे हैं, और आपको बहुत सरप्राइज लगेगा, एक ट्रेंड फॉलो होता हुआ आपको दिखेगा यहां पर। सर क्या ट्रेंड फॉलो करता हुआ दिखेगा, उससे पहले डिस्कशन करते हैं gate 2024 के जो पीयूष कुमार जिसकी AIR 1 आई है, इनको जब आप नोटिस करोगे तो इनकी जो बीटेक थी ये गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से, राइट। बीटेक एक टीयर 3 कॉलेज से था, फिर भी इन्होंने प्रिपरेशन किया था gate के अंदर, और इनकी जो रैंक लेके आए हैं ये gate में AIR 1 gate 2024 के अंदर लेके आए हैं। और मैं फिर से बता दूं, gate पेपर ऐसा नहीं है कि सिर्फ टीयर 3 कॉलेज के बच्चे लिखते हैं, टीयर 2 टीयर 1 कॉलेज के जो स्टूडेंट होते हैं वो भी इस एग्जाम को लिखते हैं, जिसमें से कुछ IIT के स्टूडेंट होते हैं वो भी इस एग्जाम को लिखते हैं, और पीयूष ने उन सबको बीट किया और AIR 1 लेके आए।
अभी इन्होंने आईएससी को चूज किया है, आईएससी के अंदर ये एमटेक कर रहे हैं और अभी फर्स्ट ईयर ही, अभी प्रिपरेशन इनकी स्टार्ट ही हुई है, राइट। इसके बाद मैं बात करता हूँ, और ये जितने भी डेटा मैं शो करूंगा ये सब ऑफिशियल डेटा है जो इन्होंने खुद ने अपने आप को बताया है, जो सारी चीजें मैं डिस्कशन करूंगा, राइट। gate 2023 की अगर बात करता हूं दोस्तों, जयदीप सुधाकर बोरे जो महाराष्ट्र के हैं, इन्होंने अपनी जो इनकी बीटेक की अगर बात करोगे 2019 से 2023 9.1, यानी कॉलेज के अंदर काफी सिंसियर और टॉपर स्टूडेंट रहा करते थे। और यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी बीटेक इन्होंने कंप्यूटर साइंस में किया था और उसके बाद आईएससी में इसने एडमिशन लिया और अभी सेकेंड ईयर के अंदर प्रिपरेशन कर रहे हैं दोस्तों। यही चीज 2022 की अगर मैं बात करता हूं, that is Abhinav Garg. Abhinav Garg 2022 के अंदर इन्होंने बीटेक किया और ये भी आईएससी के अंदर इसने एंट्री लिया था। ये बीटेक जो 2018 से 2022 गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से है, सीएस ब्रांच के अंदर। जस्ट बीटेक के बाद उन्होंने 2022 से 2024 एमटेक चूज किया, बट आईएससी चूज नहीं किया, इन्होंने आईआईटी बॉम्बे चूज किया और यहां के बाद इन्होंने अपना प्लेसमेंट लिया और अभी रिसेंटली प्लेसमेंट हुआ ही है। और ये भी क्वालकॉम के अंदर एमएल मशीन लर्निंग इंजीनियर है क्वालकॉम के अंदर और अभी जॉब कर रहे हैं और ये क्वालकॉम इंडिया में ही है, राइट। और दिखाई दे रहा होगा 2 महीने पहले का ही पोस्ट है कि आईआईटी मुंबई मैंने क्वालकॉम ज्वाइन किया है, राइट। उसके बाद 2021 के टॉपर की अगर बात की जाए तो दोस्तों जयदीप पवार। जयदीप की अगर बात करोगे तो सामने आपको दिखाई दे रहा होगा KG Somaiya college of engineering, ये अच्छा कॉलेज माना जाता है, ठीक ठाक कॉलेज है। और इन्होंने 2017 से 2021 में बीटेक किया है और 21 से ही 23 आईएससी से इन्होंने एमटेक किया है, gate के थ्रू एडमिशन लिया था जयदीप ने। और उसके बाद इन्होंने आपको दिखाई दे रहा होगा MTS2 जो कंपनी है, म्यूटेशन कंपनी जो है, उसके अंदर बैंगलोर के अंदर इनकी पोस्टिंग है, ये इंडिया के अंदर ही है, बैंगलोर में जॉब कर रहे हैं और अच्छी कंपनी मानी जाती है, राइट। दिखाई दे रहा होगा न्यूटेनिक्स कंपनी है, अच्छी खासी कंपनी मानी जाती है और ठीक ठाक इसका पैकेज रहता है अप्रोक्सीमेटली, क्योंकि एक मेरे नोन में है जो इसी कंपनी के अंदर जॉब कर रहे हैं, तो मैं पैकेज की बात करूं तो लगभग 40 से लेकर 60 लाख के बीच में पैकेज इनिशियल लेवल पे लगता है। आईएससी के लोन आई है। 2020 की अगर मैं बात करता हूं हितेश पोपली, इन्होंने 2020 के अंदर अगर देखोगे तो AIR 1 लेके आए gate CS के अंदर। इनके बीटेक अगर आप देखोगे तो university school of information communication and technology USICT से बीटेक इन्होंने किया है 2016 से लेकर 2020 और जस्ट उसके बाद 20 से लेकर 22 8.6 CGPA के साथ ISC से इन्होंने एमटेक किया। और एमटेक करने के बाद अगर इनकी मैं प्रोफाइल को देख के बताऊं आपको तो यार उसके बाद इंडीड दूसरी कंपनी में भी गए थे। अभी रिसेंटली एक इंडीड कंपनी है जिसके अंदर लगभग 2 इयर्स 4 मंथ से इंडीड कंपनी हैदराबाद के अंदर ये जॉब कर रहे हैं।
हितेश। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं gate 2019 की बात करता हूं यार प्रणव शर्मा की, तो इनको हालांकि मुझे ढूंढने में काफी टाइम लगा क्योंकि कोई सोशल मीडिया पे ज्यादा प्रोफाइल एक्टिव नहीं है। तो हितेश शर्मा जिनकी 2021-19 के अंदर दोस्तों AIR 1 लेके आए थे, ये DTU से इन्होंने बीटेक किया, बीटेक के बाद कोई एमटेक कुछ नहीं किया। 2015 से 2019 में इन्होंने बीटेक किया DTU से, बीटेक 19 में ही इनकी AIR 1 आ गई और AIR 1 के बाद इन्होंने IOCL यानी PSU को चूज किया, इन्होंने मास्टर्स के लिए गए नहीं गए और IOCL के अंदर अभी 5 ईयर 3 मंथ जो कि अभी रिसेंटली 2024 ही चल रहा है, ये IOCL के अंदर जॉब कर रहे हैं दोस्तों। अभी असिस्टेंट मैनेजर है IOCL के अंदर प्रणव शर्मा। उसके बाद बात करता हूं gate 2018 के अंदर दोस्तों दो CS branch के जो टॉपर हैं, इनकी अगर बात करूं तो इन्होंने बीटेक, राइट, जिनका नाम है नमिता कालरा, इन्होंने बीटेक NIT Uttarakhand से कंप्लीट किया है और जस्ट उसके बाद राइट 18 के बाद 18 से में ही AIR 1 लेके आए, बीटेक के साथ ही AIR 1 लेके आए और उसके बाद इन्होंने IIT Mumbai से इन्होंने एमटेक किया। अभी तक दो आपको IIT Mumbai वाले मिले, जनरली बाकी के सबने IISc select किया है। IIT Mumbai से इन्होंने एमटेक कंप्लीट किया है और जस्ट उसके बाद ये जॉब के गए बहुत, राइट। और आज की डेट में अगर मैं इनकी बात करूं तो ये गूगल के अंदर, राइट, लगभग 4 साल 3 महीने हो गए, तो लगभग इससे पहले किसी और कंपनी में गए थे, अभी रिसेंटली गूगल के अंदर है और अभी जॉब कर रहे हैं। गूगल बेंगलुरु के अंदर इनकी पोस्टिंग है दोस्तों। यही चीज अगर मैं नेक्स्ट डिस्कशन करता हूं 2017 देवल पटेल। देवल पटेल निरमा यूनिवर्सिटी से 2011 से 2015 के बीच में इन्होंने बीटेक कंप्लीट किया। जस्ट उसके बाद उन्होंने 2000, अच्छा उसके बाद गैप है। फर्स्ट ऐसे दिखे जिनके बीच में मुझे बीटेक और एमटेक के बीच में गैप, शायद हो सकता है कि बीटेक के बाद वो कोई जॉब के लिए चले गए, हालांकि मैंने प्रोफाइल में थोड़ा बहुत सर्च किया था। बीटेक के बाद उन्होंने गैप है, उसके बाद उन्होंने IISc से ही उन्होंने एमटेक किया है और लीड AI engineer थे 2021 से लेकर 2024 तक और एक को फाउंडर है डेप्थ ऑफ ML करके एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके को फाउंडर है देवल पटेल। इसके बाद बात करता हूं दोस्तों gate 2016 ankita jain. ankita jain DTU की ही एलुमनाई है और सबसे खास बात है इनके बारे में अगर आप नोटिस करोगे तो जो आपके पास ankita jain है, इन्होंने बीटेक 2014 में कंप्लीट किया। बीटेक के बाद इन्होंने क्वालकॉम में जॉब किया, क्वालकॉम के बाद इन्होंने gate के थ्रू gate में इनकी अच्छी रैंक आई, इसके बाद ये DRDO के अंदर इन्होंने जॉब किया और DRDO में एज ए साइंटिस्ट जॉब करने के बाद इनको समझ में आया कि नहीं भाई यूपीएससी के लिए प्रिपरेशन करूंगी और 2020 के अंदर यूपीएससी में इनकी AIR 3 आई है और अभी ये यूपीएससी के अंदर ही ये सर्व कर रहे हैं, देश कंट्री को ये सर्व कर रहे हैं, राइट। और DTU के लिए हालांकि सबसे खास बात यह है कि इनकी सिस्टर भी 2020 में 21 रैंक आई थी, इनकी AIR 3 आई थी। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं 2016 में ankita jain, और ankita jain का जैसा मैंने आपको बताया क्वालकॉम, फिर DRDO और लास्ट इनकी जो जर्नी रही that is UPSC. तो अभी अभी ये एक ऑफिसर है, राइट।
उसके बाद 2015 की बात करता हूं, रविशंकर मिश्रा। रविशंकर मिश्रा 2015 में CS के अंदर AIR 1 लेके आए थे और इन्होंने सबसे खास बात, अभी जो सरप्राइजिंगली जितनी भी डेटा मैंने एनालाइज किया उस डेटा के अंदर इनकी खास बात है कि इनकी बीटेक भी इन्होंने आईआईटी से किया था, आईआईटी कानपुर से इनकी बीटेक हुई 2010 से लेकर 2014 में। उसके बाद 2015 में इन्होंने gate का पेपर लिखा, 2015 में इनकी gate में AIR 1 आई है और उसके बाद 2015 से लेकर 2017 तक आईआईटी बॉम्बे से इन्होंने एमटेक किया है और आईआईटी बॉम्बे से एमटेक करने के बाद आपको दिखाई दे रहा होगा डीप लर्निंग इन सब में इन्होंने किया है और data scientist at HP, ex Amazon, ex Microsoft, Microsoft में भी इन्होंने काम किया, उसके बाद HP के अंदर काम किया है और अभी मेरे ख्याल से रिसेंटली जो है वो generative AI with large language model course labs जो है उसके अंदर ये जॉब कर रहे हैं। HP को भी इन्होंने क्विट कर दिया 2024, अभी रिसेंटली 6 महीने पहले यहां पर स्विच किया है। तो रविशंकर मिश्रा जो 2015 के AIR 1 है दोस्तों। इसके बाद 2013 की अगर मैं बात करता हूं तो विवासवन चटर्जी जो है ये 2013 के अंदर AIR 1 लेके आए। इनकी जो क्वालिफिकेशन है 2013 में AIR 1 लेने के बाद इन्होंने ISC से ही मास्टर्स किया है और इनकी अगर एक्सपीरियंस की बात करूं तो इन्होंने अमेजन के अंदर जॉब किया, अमेजन के बाद अभी रिसेंटली अगर मैं बात करता हूं तो फेसबुक के अंदर ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है दोस्तों और ये यूके शिफ्ट हो चुके हैं, ये यूके के अंदर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, कहां पर? फेसबुक के अंदर। इस पूरी चीजों को एनालाइज करोगे जितने भी स्टूडेंट आपको दिखाई दे रहे होंगे जो AIR 1 2013 तक की बात करता हूं, राइट, हालांकि उसके आगे का भी डेटा है मेरे पास, पर मैंने वो चीज सोचा कि काफी लंबा वीडियो हो जाएगा। 2013 तक की सारी चीजों को एनालाइज किया मैंने तो मुझे ये चीज पता चला कि यार टोटल 11 मुझे डेटा मिले। 2011 के अंदर टोटल 11 डेटा मिले, 11 में से 6 स्टूडेंट ISC के अंदर उन्होंने एमटेक के लिए चूज किया, 3 स्टूडेंट ऐसे थे जो उन्होंने आईआईटी बॉम्बे को चूज किया और 2 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने कोई मास्टर्स के लिए नहीं गए और उन्होंने डायरेक्टली गवर्नमेंट जॉब किया था, जिसके अंदर एक IOCL के अंदर जॉब कर रहे हैं और दूसरे UPSC clear किया उन्होंने, जिनकी AIR 3 आई। ये इस डेटा से पता चला। इसका मतलब ये कोई शॉर्ट शॉर्ट नहीं है कि जिसकी AIR 1 आती है वो सीधा, हाँ majority of student are basically choosing for the ISC, पर इसका मतलब ये नहीं है कि IIT Bombay में है। अच्छा, कुछ AIR 1 से तो नहीं, बट कुछ ऐसे भी स्टूडेंट से मैंने डिस्कशन किया जिनकी AIR 3 थी, AIR 6, AIR 7 था, और उनसे जब मैंने बात करी तो उन्होंने एक चीज बड़ा सिंपल वे में बताया कि सर अगर किसी का टारगेट रिसर्च ओरिएंटेड है तो वो जनरली ISC को प्रीफर करता है, अगर ठीक ठाक रैंक आती है तो वो ISC को प्रीफर करता है। बट अगर किसी का टारगेट ये रहता है कि नहीं मुझे अच्छी खासी सिर्फ प्लेसमेंट चाहिए और CS branch के लिए स्पेसिफिक अगर मैं बात करूं तो वो IIT Mumbai को चूज करते हैं। तो जनरली स्टूडेंट जो है प्लेसमेंट के सिनेरियो के हिसाब से IIT Mumbai को चूज किया जाता है। रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करूं तो आपको जो ISC है उसको चूज किया जाता है।
कुछ स्टूडेंट हैं जिनको बाद में पता चलता है मुझे किस डायरेक्शन बढ़ना है, या जैसे ONGC जो आपके पास IOCL के अंदर जॉब कर रहे हैं या जो UPSC के अंदर कर रहे हैं, वो फोकस्ड होते हैं। कॉलेज के टाइम में एग्जाम दिया था, उसके बाद उन्होंने क्रैक किया और उसके बाद उन्होंने जहां उनके करियर उनको लगा कि मुझे गवर्नमेंट जॉब या PSU की तरफ अगर मैं कंफर्ट जोन फील करता हूं तो उन्होंने उसको भी चूज किया। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि CS के स्टूडेंट उस तरफ नहीं जाते, जाते हैं दोस्तों। और इन सब में एक सबसे खास बात जो नोटिस करोगे, that is called, इस पूरे डेटा के अंदर जो 11 डेटा थे, इस 11 के अंदर एक ऐसा स्टूडेंट था जो IIT से था, दो स्टूडेंट थे जो टीयर 2 मैं बोल सकता हूं जो DTU से थे, और मोस्ट ऑफ the बाकी जो सारे स्टूडेंट थे वो दोस्तों टीयर 3 कॉलेज से उन्होंने बीटेक कंप्लीट किया था। और gate ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ IIT और NIT वाले बच्चे ही देते हैं, वो तो देते ही हैं, साथ में टीयर 3 कॉलेज वाले भी बच्चे देते हैं। और सबसे सरप्राइजिंगली आपको ये फील होगा कि टीयर 3 कॉलेज के मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट जो है जिन्होंने AIR 1 लेके आए, और उसके पीछे रीजन है कि उनके साथ do and die की सिचुएशन आ जाती है। बहुत सारे ऐसे भी कॉलेज से मैंने बच्चों को देखा जो प्राइवेट कॉलेज के थे और वो AIR 1 लेके आए, राइट। CS branch की अगर बात कर रहा हूं तो ऐसा नहीं है कि आप लोग अगर टीयर 3 कॉलेज के अंदर हैं तो अपॉर्चुनिटी आपकी खत्म हो जाती है। आप gate के थ्रू उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकते हो जो IIT में पहुंचने के बाद बीटेक वाले स्टूडेंट उस चीज को ग्रैब करते हैं दोस्तों। और मैंने अभी रिसेंटली IIT Delhi के अंदर मैं बीटेक और एमटेक दोनों स्टूडेंट से मिला और दोनों स्टूडेंट से मैं समझने की कोशिश करी कि एक्टिविटीज में क्या डिफरेंस रहता है, प्लेसमेंट ड्राइव में क्या सिचुएशन रहता है और बच्चों के माइंडसेट में क्या डिफरेंस रहता है। और वहां जाकर मुझे लगा कि डेफिनेटली बीटेक वाले थोड़े से कूल जरूर होते हैं, राइट, उनको पता है कोई ना कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, तो वो इतने ज्यादा सीरियस नहीं होते, कुछ 10% 20% वाले सीरियस होते हैं। पर एमटेक में अगर 12 बच्चों ने एडमिशन लिया किसी ब्रांच में तो 12 में से 10 बच्चे सिंसियर होते हैं और वो अच्छी जॉब पा जाते हैं। तो स्पेशली अगर मैं CS की बात करूं, ये जितने भी मैं प्राइवेट जॉब के सिनेरियो और AIR 1 की बात कर रहा हूं, ये CS के लिए किया हूं। अगर आप दूसरे ब्रांच, कोर ब्रांच के अंदर, मैकेनिकल के अंदर जाते हो या सिविल के अंदर जाते हो, तो आप ये फील करोगे gate में AIR 1 लाने के बाद उस बच्चे ने या तो डायरेक्टली PSU को जॉब ज्वाइन कर लिया या उन्होंने IAS को क्वालिफाई किया, तो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट वहां पर PSU में आपको जाने वाले दिखेंगे। हालांकि कुछ स्टूडेंट एमटेक के लिए भी जाते हैं, but majority of student directly अच्छी रैंक आने के बाद आपको PSU के अंदर या फिर उसको क्विट करके IAS exam को क्लियर करते हुए आपको नजर आएंगे। कोर ब्रांचेस की अगर बात करूं, चाहे मैं EC की बात करूं या इलेक्ट्रिकल की बात करूं या सिविल की बात करूं या मैकेनिकल की बात करूं। और इस सिनेरियो से, सरप्राइज सिनेरियो से मुझे एक चीज पता चल गया और ये मैं आप लोगों को भी समझाना चाहता हूं कि यार एक चीज हमेशा ध्यान रखना, hard work beats the talent when the talent does not work hard. IIT में पहुंचने के बाद भी अगर वहां पर बच्चे टैलेंटेड बीटेक वाले स्टूडेंट अगर उस चीज के लिए सिंसियर नहीं है और आप टीयर 3 कॉलेज में रहने के बावजूद अगर आप सिंसियर हैं तो डेफिनेटली इस एग्जाम को बहुत ही इजीली तरीके से आप फोड़ सकते हो दोस्तों। तो कैसा लगा ये वीडियो, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Till that, thank you very much, all the very best, जय हिंद दोस्तों।